आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं।
अस्सलाम वालेकुम जनाब, मैं कामरान बोल रहा हूँ मुंबई से, और मेरा सवाल ये है कि अगर कोई मुसल्ली जमात में लेट आया हो और इमाम का सूरह फातिहा ख़त्म हो गया हो और मुक्तदी का ना हुआ हो, जमात में शामिल हो और इमाम आमीन बोले तो मुक्तदी का आधा सूरह फातिहा ख़त्म हो गया, आधा बचा है, तो वो क्या करे? सूरह फातिहा पूरा कंप्लीट करने के बाद आमीन बोले या इमाम के आमीन बोलने के बाद आमीन बोले फिर अपना सूरह फातिहा कंप्लीट करे?
ये कामरान भाई हैं, मुंबई से सवाल कर रहे हैं। इनका कहना यह है कि अगर कोई आदमी लेट से जमात में शामिल होता है तो जाहिर है कि वो सूरह फातिहा पढ़ना शुरू करेगा ताख़ीर से, मुक्तदी है तो सूरह फातिहा लेट से पढ़ना शुरू करेगा। अब सूरह फातिहा पढ़ते हुए एक दो आयत पढ़ेगा, तब तक इमाम की अगर सूरह फातिहा मुकम्मल हो जाती है तो इमाम वलज़ालिन कहेंगे और आमीन कहेंगे। तो अब हम जो अपनी सूरह फातिहा पढ़ रहे हैं साथ में, तो अब हम रुक के इमाम की आमीन के साथ आमीन कहेंगे या हम खामोश रहेंगे? तो देखें, इस बारे में जो दो तरह की हदीसें हैं, दोनों हदीसों पे आपको अमल करना है। एक हदीस है सही बुखारी की, इज़ा अम्मन इमाम फ़अमीनु, जब इमाम आमीन कहे तो तुम्हें आमीन कहना है। तो अगर हम मुक्तदी हैं, जब इमाम आमीन कहेगा तब हमको आमीन कहना है, इसमें कोई मसला नहीं है, हमको आमीन कहना है, चाहे हमारी सूरह फातिहा हमने पहले पढ़ रखी है या इमाम के बाद हमको पढ़ना है या हम बीच तक पढ़ रखे हैं, इससे कोई मतलब नहीं है कि हम किस जगह पे हैं, कोई मतलब नहीं। इमाम की आमीन अगर हमको सुनाई दे रही है तो उसी वक्त हमको आमीन कहना है। तो ये जो सही बुखारी की हदीस है, इस पे अमल हो गया, यानी इमाम जैसे आमीन कहेगा हम किसी भी हालत में हों हमें आमीन कहना है, इस हदीस पर अमल हो गया। अब जो दूसरी हदीस है वो ये कि ला सलाता लिमन लम यक़रा बिफ़ातिहतिल किताब, उबादा बिन सामित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मशहूर हदीस है कि जो सूरह फातिहा नहीं पढ़ता उसकी नमाज नहीं होती। ऐसे ही सुनन अबी दाऊद वगैरह की हदीस है कि इमाम के पीछे जो है उसको भी सूरह फातिहा पढ़नी है। तो ये जो हदीसें हैं सूरह फातिहा वाली, इन अहादीस पर भी अमल करना है। तो इन अहादीस पर अमल करते हुए हमें इस बात का पाबंद नहीं किया गया है कि ये सूरह फातिहा हमको कब पढ़ना है, इमाम से पहले पढ़ना है या इमाम के साथ पढ़ना है या इमाम के बाद पढ़ना है। मुतलक हमको ये हुक्म है। देखिए, आमीन के बारे में ये हुक्म था कि इमाम के साथ बोलना है, तो उसको हमने वैसे ही अमल किया। लेकिन सूरह फातिहा फ़र्ज़ है मुक्तदी पर पढ़ना, लेकिन इमाम के पीछे कब पढ़े, इमाम से पहले पढ़े, इमाम के साथ पढ़े, इमाम के बाद पढ़े, ऐसी कोई हदबंदी नहीं है, ऐसी कोई हदबंदी नहीं है कुरान हदीस में कि मुक्तदी कब सूरह फातिहा पढ़ेगा। इसलिए जब उसके लिए मुमकिन हो तब वो पढ़े, जब वो पढ़ सके सही ढंग से तब पढ़े, चाहे वो इमाम से पहले पढ़े, चाहे इमाम के बाद पढ़े, चाहे इमाम के साथ पढ़े। अगर वो इमाम के साथ पढ़ता है तो जाहिर है कि इमाम जब आमीन कहेगा तब ये भी आमीन कहेगा। अगर वो इमाम से पहले पढ़ता है, अगर वो इमाम से पहले पढ़ता है, पहले ख़त्म कर लेता है, तो पहले वो आमीन कह देगा। यहाँ पर बाज़ अहले इल्म का ये कौल है कि अगर इमाम से पहले कोई सूरह फातिहा ख़त्म कर लेता है तो वो आमीन नहीं कहेगा, वो रुका रहेगा। अब जैसे इमाम भी उस जगह पहुंचेगा तो वहाँ पे साथ में आमीन कह देगा। लेकिन दूसरे उलमा कहते हैं नहीं नहीं, अगर इमाम से पहले सूरह फातिहा कंप्लीट कर चुका है तो आमीन भी बोल दे, बाद में जब इमाम आमीन बोलेगा वलज़्ज़ालीन पे तो ये भी आमीन बोल देगा। चुनांचे इमाम नववी रहमहुल्लाह अल-मजमू में जिल्द तीन सफ़ा तीन सौ तिहत्तर पर कहते हैं कि क़ाल अल-बग़वी फ़लौ क़रअ अल-मअमूम अल-फ़ातिहत मअल इमाम, कि अगर कोई मामूम मुक्तदी सूरह फातिहा पढ़ता है इमाम के साथ, व फ़रग़ मिन्हा क़ब्ल फ़राग़िही, और इमाम के फारिग होने से पहले ही सूरह फातिहा पढ़ के फारिग हो जाता है, फल औला अल्लाह युअम्मिना हत्ता युअम्मिनल इमाम, तो बेहतर यह है कि वो आमीन न कहे, सूरह फातिहा पढ़ के रुका रहे, आमीन ना बोले, हत्ता युअम्मिनल इमाम, यहाँ तक कि इमाम आमीन बोल दे। वहादा अल्लज़ी क़ालहु फ़ीहि नज़र, इमाम नववी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि ये जो इमाम बग़वी रहमतुल्लाह ने कहा इस बात में नज़र है, यानी ये ठीक बात नहीं। वल मुख्तार, सही बात यह है कि अन्नहु युअम्मिनु लिक़िराअति नफ्सिही, कि ख़ुद जो उसने पढ़ा है, पढ़ रखा है, सूरह फातिहा कंप्लीट कर रखा है, तो वो आमीन कह देगा, अपनी क़िरात के हिसाब से आमीन कह देगा। सुम्मा युअम्मिनु मर्रतन उख़रा बितामीनिल इमाम, और जब इमाम वलज़्ज़ालीन पर पहुंचेगा आमीन कहेगा तो इमाम के साथ दोबारा वो आमीन कहेगा, अपनी क़िरात पर भी आमीन कहेगा, इमाम की क़िरात पर भी आमीन कहेगा। आगे इमाम नववी रहमतुल्लाह लिखते हैं कि क़ाल सरख़सी फ़िल अमाली वइज़ा अम्मनल मअमूनु बितामीनिल इमाम सुम्मा क़रअल मामूम अल फातिहा। कहते हैं कि इमाम सरख़सी फरमाते हैं अल अमाली में कि अगर मुक्तदी इमाम के साथ, अगर मुक्तदी इमाम के साथ आमीन कह चुका है, यानी मुक्तदी ने अभी सूरह फातिहा नहीं पढ़ी है, इमाम की सूरह फातिहा सुनी और इमाम के साथ आमीन भी कह दिया, सुम्मा क़रअल मामूम अल फातिहा, फिर इमाम की क़िरात के बाद, यानी इमाम की क़िरात फातिहा के बाद ये मुक्तदी अपनी अपनी क़िरात कर रहा है फातिहा की, यानी सिर्रन अपना भी फातिहा पढ़ रहा है, अम्मना सानियन लिक़िराअति नफ्सिही, तो ये दोबारा आमीन कहेगा, अपनी क़िरात पर भी दोबारा आमीन कहेगा। क़ाला फ़लौ फ़रग़ मिनल फातिहति मअन, कहते हैं कि अगर इमाम और मुक्तदी दोनों एक साथ सूरह फातिहा पढ़ के फारिग होते, यानी इमाम जब वलज़्ज़ालिन पे पहुंचा तो मुक्तदी भी वलज़्ज़ालिन पर अपनी क़िरात करते हुए पहुंच गया, तो कफ़ाहु अन युअम्मिना मर्रतन वाहिदा, तो ऐसी सूरत में काफ़ी होगा कि एक ही बार आमीन कह दे, यानी एक ही बार वो आमीन कह दे काफ़ी होगा। लेकिन अगर आगे पीछे हुआ तो वो अपनी क़िरात पर भी आमीन कहेगा, इमाम के साथ भी आमीन कहेगा। तो खुलासा ये कि मुक्तदी को दोनों हदीसों पे अमल करना है, जो सही बुखारी की हदीस है इज़ा अम्मन अल इमाम फ़अम्मिनु, इस पे भी अमल करना है, और जो दूसरी हदीसें हैं कि सूरह फातिहा भी पढ़ना है उस पर भी अमल करना है। अब चूंकि ये जो दूसरी हदीस है सूरह फातिहा वाली, इसके बारे में ऐसी कोई हदबंदी नहीं कि कब उसको सूरह फातिहा पढ़ना है, इसलिए जब चाहे वो पढ़े।
चाहे इमाम से पहले पढ़े, चाहे इमाम के बाद पढ़े, चाहे इमाम के साथ पढ़े। और अगर ये सूरत बनती है कि अभी उसने थोड़ा सा सूरह फातिहा पढ़ा है और उसी दौरान इमाम आमीन कह रहा है, तो वो रुक जाएगा और इमाम के साथ आमीन कहेगा। इमाम के साथ आमीन कहने के बाद वो दोबारा अपनी क़िराअत कंटिन्यू करेगा। उम्मीद है कि आपको जवाब मिल गया होगा।